नमस्कार दोस्तों, 100 शब्द प्रति मिनट की गति से संपादकीय dictation स्टार्ट होगी तीन सेकंड बाद। स्टार्ट। दुनिया की बढ़ती आबादी को लेकर आ रही रिपोर्टें चौंकाने वाली हैं। संयुक्त राष्ट्र की रपट के मुताबिक 2050 तक एशिया महाद्वीप की आबादी पाँच अरब हो जाएगी और सदी के अंत तक दुनिया की आबादी 12 अरब तक पहुँच जाएगी। दिलचस्प आंकड़ा तो यह है कि 2024 तक चीन और भारत की आबादी बराबर हो जाएगी और 2027 में भारत चीन को पछाड़कर दुनिया का सर्वाधिक आबादी वाला देश बन जाएगा। पर बढ़ती आबादी को लेकर कुछ राहत दिलाने वाले आंकड़े भी हैं, जिनके मुताबिक पिछले कुछ दशकों में आबादी की रफ्तार में कुछ कमी आई है। खासकर उन्नीस सौ इकहत्तर इक्यासी के मध्य वार्षिक वृद्धि दर दो दशमलव पाँच फीसद थी, जो 2011-16 के दौरान घटकर एक दशमलव तीन फीसद रह गई। बेतहाशा बढ़ती आबादी का असर खाने पीने के सामान और दवाइयों, यातायात के साधन, बिजली और आवास जैसी ज़रूरी चीज़ों तथा संसाधनों की उपलब्धता पर पड़ता है। इसके अलावा पर्यावरण, भूखमरी, बेरोजगारी और लोगों की सेहत पर असर को भी साफ तौर पर देखा जा सकता है। गौरतलब है कि सबको बेहतर तालीम, स्वास्थ्य सुविधाएँ, रोजगार, आवास और संतुलित आहार न मिलने की बड़ी वजह बढ़ती आबादी को ही माना जा रहा है। इसके अलावा कुपोषण, गरीबी और असंतुलित विकास भी बढ़ती आबादी की देन है। केंद्र और राज्य सरकारें जनता को बेहतर सेहत, तालीम, रोजगार और संतुलित आहार मुहैया कराने की बात आज़ादी के बाद से ही करती आई है, लेकिन पिछले साढ़े सात दशक में देश की आधी से ज़्यादा आबादी को ना तो बेहतर तालीम मिल पा रही है और ना ही बेहतर सेहत।
बढ़ती आबादी को लेकर कुछ दिलचस्प आंकड़े राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण के आए हैं। इसके मुताबिक संपत्ति और धन के आधार पर कुल प्रजनन दर टीएफआर में भिन्नता देखने को मिलती है। भारत में यह आंकड़ा सबसे गरीब समूह में तीन दशमलव दो बच्चे प्रति महिला, मध्य समूह में दो दशमलव पाँच बच्चे प्रति महिला और उच्च समूह में एक दशमलव पाँच बच्चे प्रति महिला है। इससे पता चलता है कि आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग में आबादी की बढ़ोतरी ज़्यादा है। आज की तारीख में भारत की आबादी में युवाओं की आबादी 25 करोड़ से ऊपर है, यानी देश का हर पांचवा व्यक्ति युवा है। ऐसे में इतनी बड़ी आबादी को रोजगार, अच्छा स्वास्थ्य, संतुलित आहार, शिक्षा और आवास मुहैया कराना भारत जैसे विकासशील देश के लिए बड़ी चुनौती तो है ही। दरअसल आज़ादी के बाद से ही लोकतांत्रिक देश होने की वजह से आबादी को काबू में रखने के लिए भारत ने उन तरीकों और उपायों से परहेज किया जो चीन और कुछ दूसरे देश अपनाते रहे और अपनी आबादी पर नियंत्रण पा लिया। बेहतर ज़िंदगी जीने का सबका मौलिक अधिकार है, लेकिन जिससे बेहतर ज़िंदगी जीने में बाधा पहुंचती हो तो उस पर भी विचार करना ज़रूरी हो जाता है। गौरतलब है कि आबादी की समस्या दूसरी तमाम समस्याओं से अलग तरह की है। यह व्यक्तिगत मामला है। मजहब, जाति, खेती और मजदूरी में सहूलियत या दूसरे कारणों से आबादी बढ़ाने की सोच को नए सिरे से समझना होगा। एक सामाजिक सर्वेक्षण के मुताबिक निम्न आय वर्ग में मजहब, जाति या काम में सहूलियत के लिए ज़्यादा बच्चे पैदा करने की सोच देखी जाती है। इसलिए इनकी आय बढ़ाने के लिए सरकारी और गैर सरकारी स्तर पर ईमानदार पहल की ज़रूरत है।
लोगों को यह बताया जाना चाहिए कि ज़्यादा बच्चे पैदा करने की अपेक्षा कम बच्चे पैदा कर उन्हें बेहतर तालीम और बेहतर सेहत देना बच्चे और परिवार दोनों के हित में है। बढ़ती आबादी के साथ कई चिंताएँ जुड़ी है। आबादी बढ़ने के साथ घटते संसाधन और बढ़ती बेरोजगारी देश में कई आसन समस्याओं को जन्म दे रही है। इससे विकास की राह में बाधाएँ आ रही हैं। केंद्र और राज्य सरकारों की तमाम परिवार नियोजन योजनाओं, अभियानों और स्वयंसेवी संगठनों की सशक्त भूमिका के बावजूद भारत में जनसंख्या वृद्धि की समस्या लगातार गंभीर होती जा रही है। जाहिर है, परिवार नियोजन के सरकारी अभियान पूरी तरह से नाकाम साबित हो रहे हैं। हालाँकि आबादी बढ़ने की रफ्तार कम ज़रूर पड़ी है, लेकिन जन्म दर की अपेक्षा मृत्यु दर कम होने के कारण महज 2001 से 2010 के दौरान अठारह दशमलव एक चार करोड़ की बढ़ोतरी दर्ज की गई। पिछले पाँच सालों में लगभग औसत जनसंख्या बढ़ने का यही हाल रहा है। यह वृद्धि पिछली जनगणना के आंकड़ों की तुलना में सत्रह दशमलव छः चार फीसद अधिक है। अब भी भारत की जनसंख्या एक दशमलव तीन फीसद सालाना दर से बढ़ रही है, जो कि चीन के जीरो दशमलव छः से ढाई गुना अधिक है। विशेषज्ञों के मुताबिक पानी, ज़मीन, खाद्यान्न, कोयला, पेट्रोलियम पदार्थ और अन्य आवश्यक संसाधनों में लगातार कमी आ रही है। इस वक्त बड़ी समस्या पीने के पानी और शुद्ध खाद्यान्न की भी है। भारत में दालों की उपलब्धता की समस्या लगातार बनी रहती है।
हालात यहाँ तक आ पहुँचे हैं कि पानी, दूध और दलहन की बाजार में उपलब्धता बनाए रखने के लिए बहुराष्ट्रीय कंपनियों को ठेका दिया जा रहा है। इसका नतीजा यह है कि अरबों की विदेश मुद्रा भारत से बाहर जा रही है। स्टॉप। फ्रेंड्स, PDF का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको हमारी dictation कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपने सुझाव ज़रूर दें। अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल भी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल सकें। धन्यवाद, मिलते हैं अगली वीडियो में।